Hey everyone, how are you all? So कैसे हो आप लोग? सो जिस बुक की हम बात कर रहे हैं वो बुक लिखी है h d Carlton ने और इस बुक का नाम है haunting Adeline. सो वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा रिमाइंडर, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो वीडियो देखते तो हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। आपसे रिक्वेस्ट, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपसे ऐसी कोई भी वीडियोज़ मिस ना हो। और जो लोग हमें सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फॉलो करना चाहते हैं उन सबके लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन में दिए, आप वहाँ जाके हमें फॉलो कर सकते हो। सो लास्ट वीडियो हमने देखी थी वीडियो नंबर सिक्स। अब यहाँ से शुरुआत होती है वीडियो नंबर सेवन की और यह है बुक में चैप्टर नंबर फाइव और इस चैप्टर का नाम है द मैनिपुलेटर। अब जो ठंडी ठंडी हवा चल रही होती है ना, वो Adeline को कह रही होती है कि भैया एक काम कर, तू यहाँ से कूद जा, कूद जा और अपनी मौत को गले लगा ले। और वो मन में सोचती है ना कि मैं चीज़ को रिग्रेट नहीं करूँगी, और कहीं ना कहीं ना ये चीज़ उसके दिमाग में चल रही होती है और उसको ऐसा लग रहा होता है ना कि अगर मैं यहाँ से कूद जाऊँगी, जो नीचे नुकीले पत्थर है ना, मैं उस पर जाके टकराऊंगी और मुझे ना बिल्कुल भी रिग्रेट नहीं होगा। अगर मैं किसी तरह गिरने के बाद बच गई तो फिर मैं ऐसी वहाँ पे पड़ी रहूँगी, मेरी टूटी हड्डियाँ होंगी, खून वगैरह बह रहा होगा और फाइनली मैं तब तक ज़िंदा रहूँगी जब तक मेरा शरीर जवाब ना दे दे। या फिर अगर जो मेरी बॉडी है उसने मना कर दिया मेरा साथ छोड़ने के लिए, फिर फिर मुझे ऐसे ही रहना पड़ेगा अपनी पूरी ज़िंदगी सब्जियों की तरह और मुझे ना बहुत ज़्यादा अफसोस होगा। अब Adeline के दिमाग में ना ये सब ख्याल चल ही रहे होते हैं। इतने में ना उसको पीछे से एक आवाज़ आती है, मैडम। और जब वो पीछे मुड़ के देखती है ना तो एक बूढ़ा सा आदमी होता है जिसके सफ़ेद बाल होते हैं जो कि उसके माथे पे चिपका हुए होते हैं पसीने की वजह से, और जो उसके कपड़े होते हैं ना वो सारे गंदे वगैरह होते हैं, मिट्टी विट्टी लगी हुई होती है। और जो उसकी आंखें होती है ना वो उसको देख रही होती है और जो उसके बगल में खाई होती है ना उसको देख रही होती है और उन्हें एकदम से घबरा जाता है। उसको ये लगता है ना कि भैया ये कहीं से यहाँ पे कूद ना जाए। अब जो Adeline होती है ना वो भी उसको देख रही होती है, वो उसको कोई ऐसा रीज़न नहीं देना चाहती कि भाई जो आदमी है ये ऐसा सोचे कि मैं यहाँ से कूदने वाली थी। लेकिन जो Adeline होती है ना वो बिल्कुल भी वहाँ से नहीं हिलती है। अब जो आदमी होता है ना वो कहता है हम लोग ना आज रात के लिए निकल रहे हैं। और जो ये आदमी था ना इसके जितने भी लोग थे इन लोगों ने ना घर का सारा मेंटेनेंस का काम करा था और जो आगे का घर था ना उसको एक तो फेस लिफ्ट भी कराना था, उसके अलावा जो आगे के घर की टूट फूट हुई थी उसको सही कराना था। अब जब वो बंदा ये बात बोलता है ना तो वही चीज़ भी उसको दिखाना चाह रहा होता है कि भैया वहाँ पे ना टूटी लकड़ियाँ भी पड़ी हैं, अगर तुम्हारा गलती से भी पैर पड़ गया ना तो इन्फेक्शन वगैरह हो जाएगा। अब वो आदमी ना उसको ऊपर से नीचे तक देखता है, जो उसकी आईब्रोज होती है ना उसको एकदम सुकोड़ लेता है और उसको ना ऐसा लगता है कि भैया ये हो क्या रहा है। और जो हवा है ना वो हवा तेज़ी से बह रही होती है, जो Adeline के बाल होते हैं ना उसको लहरा रही होती है। अब Adeline क्या करती है ना अपने बालों को ठीक करती है और जब वो देखती है ना तो वो आदमी अभी भी उसको देख रहा होता है। जब Adeline छोटी थी ना तो जो उसकी दादी थी वो हमेशा कहती थी कि भैया ये खाई के किनारे मत जाना। और जो खाई थी ना वो मात्र पचास फीट की दूरी पे होगी इनके घर से, और जो वहाँ का व्यू आता था ना वहाँ पे खड़े होके वो बहुत ही अच्छा आता था, स्पेशली सनराइज़ और सनसेट में। लेकिन रात को कुछ भी देख पाना ना वहाँ पे बहुत ज़्यादा मुश्किल होता था। अगर कोई गलती से खाई के पास चला गया ना उस पॉइंट पे तो भैया वो गिर ही जाएगा, उसको कुछ नहीं दिखाई देगा। और इस वक्त जो सूरज था ना वो ढल ही रहा था, बहुत ही कम रोशनी आ रही थी। और जो Adeline थी ना वो मात्र तीन फीट की दूरी पे होगी उस खाई से।
या फिर आप ये कह लीजिए ज़िंदगी और मौत के बीच से बस वो तीन फीट की दूरी पे थी। और अंधेरा होते ही ना जो खाई है वो तो दिखना ही बंद हो जाएगी, और अगर एडलिन केयरफुल नहीं हुई ना तो वो भी दिखना बंद हो जाएगी, वो गिर जाएगी वहाँ से। अब जो आदमी है ना वो कहता है क्या आप ठीक हो मिस, और ना हल्का सा एक कदम आगे बढ़ाता है ताकि भाई कुछ ऐसा उसको रिलैक्स फील हो। लेकिन जो एडलिन होती है ना वो एकदम से ना एक कदम पीछे हो जाती है। अब भैया जो आदमी होता है ना उसकी तो आंखें और ज़्यादा बड़ी हो जाती है, वो अपना हाथ ना पीछे कर लेता है कि भाई नहीं नहीं नहीं, और अपने आप को रोक लेता है कि मैं आगे नहीं आने वाला हूँ, मुझसे मत डरो। अब भैया जो एडलिन होती है ना उसने तो सामने वाले आदमी की हवा ही ख़राब कर दी होती है। और जो एडलिन है ना वो मन में सोचती है हो सकता है कि जब से मैं यहाँ खड़ी हुई ना तभी से ये आदमी डरा हुआ हो। अब जो एडलिन है ना जैसी वो पीछे मुड़ के देखती है तो एकदम से वो भी ना रुक जाती है, उसकी भी सांस आना बंद हो जाती है। वो सोचती है कि भैया मैं इतने पास थी खाई के, और वो ना मोमेंट ऐसा था उसके लिए भी बहुत दहशत वाला था उसके लिए। और एडलिन है ना उसको ऐसा लगा था कि भाई सुई की घड़ी की तरह ना वक्त चल रहा है, उसके पेट में ना अजीब सा हो जाता है, एक अजीब सी फीलिंग आ रही होती है, और उसको ऐसा लगता है ना जैसे जो पानी जब नाले में गिरता है वैसी वाली फीलिंग उसको आ रही होती है। और वो सोचती है ना अपने आप को कि भाई मेरे साथ ना कुछ ना कुछ तो गलत पक्का हो गया है। और वो क्या करती है ना हल्के से अपने दो कदम आगे बढ़ाती है और क्लिफ से थोड़ा दूर हो जाती है और उससे ना सामने वाले पर्सन से थोड़ा सा माफ़ी मांगने वाला लुक देती है, क्योंकि भाई वो बिल्कुल कोने पे है। अब एडलिन के मन में ख्याल आ रहे होते हैं ना कि जो लाल गुलाब थे अब वो मुझे हर जगह दिखने लगे हैं। पिछले तीन हफ्ते से ना जब से वो विस्की वाला ग्लास वाला इंसिडेंट हुआ है उसके बाद से तो ना मुझे लाल गुलाब दिखना हर जगह शुरू हो गए थे। जब daya वहाँ से चली गई थी और मैं हॉट शावर लेने गई ना, उसके बाद जब मैं वापस आई मैंने सोचा कि मैं रिपोर्ट बनाती हूँ अब, क्योंकि भैया अगर मैं गायब हो गई तो एटलीस्ट पता तो होना चाहिए कि मैं ज़िंदा हूँ या मर गई, या फिर ये एग्जैक्टली हुआ क्यों है, किसने करा है। और जब एडलिन वापस नहा के आती है ना और किचन में जाती है, वो देखती है जो खाली कप था और जिसके अंदर फूल की पत्तियाँ पड़ी थी ना वो वहाँ पे है ही नहीं। अब भैया जैसे एडलिन ये देखती है ना उसके तो होश ही उड़ जाते हैं। वो मन में सोचती है कि गिलास गया कहाँ। वो फटाफट ना पुलिस को कॉल करती है। पुलिस वाले आते हैं, सारे घर की तलाशी करते हैं, सारा घर चेक करते हैं, लेकिन उन्हें कुछ भी नहीं मिलता। अब एडलिन उनको बोलती है कि एटलीस्ट रिपोर्ट लिखो, आप जांच करो, लेकिन पुलिस वाले बोलते हैं ना हमारे पास इतने सबूत है ही नहीं और हम जांच किस चीज़ की करें, कुछ ऐसा हो ही नहीं रहा, ना ही कोई आपको धमकी भरा खत आ रहा है, ना ही कुछ ऐसा हो रहा है। और उसके बाद से ना चीज़ें और ज़्यादा बढ़ती चली गई। और एडलिन सोचती है ना मुझे खुद भी रियलाइज़ नहीं है कि वो जो बंदा ये ऐसा सब कुछ कर रहा था वो मुझ पर नज़र रखना कब से उसने शुरू कर दिया। और पिछले तीन हफ्तों से ना ये चीज़ें बहुत ज़्यादा बढ़ गई हैं। मैं अपनी कार को लॉक करके अपनी फेवरेट कॉफ़ी शॉप पे जाती थी ताकि मैं कुछ लिख सकूं, वहाँ पे आराम कर सकूं। और जब मैं वहाँ जाके बैठती थी ना तो मेरी सीट पे लाल गुलाब होता था। जब मैं वापस आती थी ना तो कार के अंदर जो कि लॉक्ड है उसके अंदर एक लाल गुलाब रखा होता था, और आज तक ना उसके अंदर कोई भी नोट वगैरह कुछ भी नहीं था। और वो ना शायद मुझसे कोई बात ही नहीं करना चाहता था, बस लाल गुलाब होता था और हर बार जो उसके कांटे होते थे ना वो हटा हुए होते थे।
और जो Adeline था ना उसका गुस्सा तो और ज़्यादा तब बढ़ गया कि भैया जब रिनोवेशन का काम स्टार्ट हुआ था ना दो हफ्ते पहले, कई सारे लोग उसके घर में आ रहे थे जा रहे थे घर में, क्योंकि भाई बहुत सारा काम चल रहा है रिपेयर वर्क का, इलेक्ट्रीशियन थे, प्लम्बर थे, कंस्ट्रक्शन वर्कर्स थे, हर कोई आ रहा है। और उन्होंने ना सारे घर की जो दरवाजे खिड़कियाँ थी ना वो सब कुछ बदलवा दिया उसने Parsons manor का, सब कुछ बदल चुका था, हर नया दरवाज़ा, हर नया लॉक। और उसको ये लगा था ना तब भी कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा। और वो सोचती है ना कोई ना कोई तो तरीका ज़रूर होगा, हो सकता है जो ये लोग घर की साफ़ सफाई करने आते हो, ये घर का रेनोवेशन का काम कर रहे हो, इन्हीं में से कोई हो। अब Adeline क्या करती है ना, उनमें से कई सारे जो वर्कर्स होते हैं ना उनको ना सस्पिशियसली डाउट करती है, और कई लोग होता है वो सवाल जवाब भी करती है कुछ लोगों से, लेकिन भैया वो लोग कुछ जानते ही नहीं थे तो उन्हें कुछ पता ही नहीं होता। अब जो Adeline होती है ना वो वापस रियलिटी में आ जाती है। वो जो आदमी खड़ा होता है उसके सामने वो कहता है ना मैडम। अब जो Adeline होती है अपना सर हिलाती है, वापस उस रियलिटी में आती है। अब Adeline बोलती है ना मुझे माफ़ करना, एक्चुअली मैं कुछ सोच रही थी, और ना थोड़ा माफ़ी वाला लुक देती है। और वो Adeline मन में सोचती है ना कि मैं एक नंबर की ना गांडू हूँ, कि मैं ऐसा बिहेव कर रही हूँ, सामने वाले को भी इतना डरा रही हूँ, और अगर मैं गलती से भी यहाँ से गिर जाती ना तो ये बेचारा आदमी अपने आप को ब्लेम कर रहा होता और पूरी दुनिया ना इसी को कातिल मान लेती, और तो और अगर मैंने दो कदम भी पीछे और ज़्यादा बढ़ा दिए होते ना तो मैं मौत को अपने गले लगा लेती। और वो इसीलिए तो चिंता कर रहा था मेरी, वहाँ पे खड़े होकर मुझे ऐसे देख रहा था। और अगर ऐसा हो जाता ना, अगर मैं मर जाती तो ये पूरी ज़िंदगी ना एक अफसोस में जीता कि भैया मैं खाली गया वहाँ पे और मैंने खाली इसको बोल दिया और ये पीछे मुड़ के गिर गई, और इसकी तो ना पूरी ज़िंदगी ख़राब हो जाती। अब जो आदमी होता है ना कहता है ओके, और हम लोग ना अब जा रहे हैं यहाँ पे, बाकी का जो रेलिंग का काम है ना हम वो कल आके करेंगे। अब जो Adeline है ना कहती है ठीक है thank you. अब जो आदमी है ना वो जाने ही वाला होता है। जो Adeline है वो मन में सोचती है कि भैया मैं ना बहुत ज़्यादा रोना चाहती हूँ कि मैं इसकी ज़िंदगी ख़राब करने वाली थी, और यह आदमी कितना अच्छा है, और बस यहाँ पे मुझे ये बताने आया था ना कि मैं यहाँ से जा रहा हूँ, कितना अच्छा आदमी है ये, लेकिन मैं अगर यहाँ से कुछ गड़बड़ी हो जाती ना तो ये कभी ज़िंदगी में अच्छे से नहीं रह पाता, और अब ये जा रहा है तो एटलीस्ट ये गिल्ट फ्री होके जा रहा है। अब जो आदमी होता है ना वो जाते जाते कहता है क्या आप चाहते हो मैं किसी को कॉल वगैरह कर दूँ। अब जो Adeline है ना वो थोड़ा सा स्माइल करती है, अपना सर हिला के मना करती है, कहती है मुझे पता है ये चीज़ जो आपको देख रहे थे ना ख़राब लग रही थी, लेकिन मैं आपसे प्रॉमिस करती हूँ कि मैं यहाँ से नहीं कूदने वाली। अब भैया जब वो आदमी ये बात सुनता है ना तो उसके चेहरे पे थोड़ी सी स्माइल आती है, वो रिलैक्स हो जाता है कि चलो एटलीस्ट ये यहाँ से नहीं कूदेगी। अब वो आदमी बोलता है ना गुड। अब वो ना जाने से पहले एकदम से रुक जाता है, फिर कहता है ना वो एक ना लाल गुलाब का पूरा बुके आया है आपके लिए और वो हमने ना दरवाजे पे रख दिया है। अब भैया जैसी Adeline ये बात सुनती है ना वो पाँच सेकंड के लिए बिल्कुल ऐसे ही रुक जाती है, उसको समझ नहीं आता कि भैया ये हो क्या रहा है। अब Adeline कहती है क्या, किसने भेजा, क्यों? अब जो आदमी होता है ना कहता है हमें नहीं पता, एक्चुअली वो दोपहर में आया था जब हम लोग लंच के बाद वापस आए थे, हम लोग आपको बताना भूल गए थे और मैं आपके लिए ले आऊँ। अब जो Adeline होती है ना कहती है नहीं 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 ठीक है ठीक है ठीक है।
अब Adeline को ये लगता है ना जो ये आदमी है ये पक्का सोच रहा होगा ना ये लड़की तो पागल ही हो गई है। अब वो ना आदमी सर हिला के हाँ करता है और वो ना वहाँ से जाने लगता है। अब Adeline सोचती है ना कि मैं इसके पीछे पीछे इसके साथ नहीं जा सकती, अदरवाइज़ हम दोनों चुपचाप जा रहे हैं और हम लोग एक दूसरे से बोलेंगे भी नहीं तो बहुत ही अजीब लगेगा। अब जो आदमी होता है ना वो वापस जाता है, सारे जो भी क्रू मेंबर्स होते हैं ना सब इकट्ठे होकर वहाँ से चले जाते हैं। अब जो Adeline होती है ना वो आराम से घर की तरफ जाती है, घर के सामने खड़ी होती है और वो सोचती है ना कि भाई ये चीज़ कितनी अजीब है। और जब वो ये चीज़ें सोच रही होती है ना उसके दिमाग में बहुत सारी चीज़ें चल रही होती है। और फिर ना घर के सामने खड़े होकर अपने घर को देखती है कि कितना घर अब सुंदर लग रहा है। जो भी आगे का सारा रिनोवेशन का काम था वो सब कुछ हो चुका था और सब कुछ पहले की तरह जो ब्लैक था ना वो बिल्कुल उसने सही करवा दिया था। नया पेंट, नए खिड़की दरवाजे सब कुछ सही हो चुका था। और जो घर के ऊपर एक वो जानवर की जो बड़ी सी वो बनाते हैं ना ये लोग, वो चीज़ वहाँ पे उसको भी सही करवा दी थी। और इनका घर ना अब और ज़्यादा भूतिया जैसा लगने लगा था, कोई भी समझ जाएगा। और जो Adeline थी ना उसका टेस्ट ऐसा नहीं था कि भाई बहुत ज़्यादा कलरफुल है या फिर सनशाइनी है, ऐसा कुछ भी नहीं था। जैसा उसकी दादी और परदादी का टेस्ट था ना बिल्कुल ब्लैक, वैसा ही सेम इसका भी टेस्ट हो चुका था। अब जो Adeline है वो देखती है जो लाल गुलाब का बुके था ना वो रखा हुआ होता है दरवाजे के पास। और वो ये सोचती है ना कि भैया जो ये बुके है ये यहाँ पे इसलिए रखा रह गया क्योंकि कोई भी जो लोग काम कर रहे थे ना वो सोच रहे थे कि भाई घर के अंदर नहीं जाए हम लोग। अब वो लोग ना वहीं पे इसलिए रख के उन्हें छोड़ दिया होगा। अब Adeline घर के ऊपर देखती है ना तो भैया जो सूरज की रोशनी थी वो तो बिल्कुल ढल चुकी थी। अब वो सोचती है ना कि भाई जो आसपास के पेड़ हैं अगर कोई वहाँ पे खड़ा होगा तो मुझे अच्छे से देख पा रहा होगा और अच्छा ये नहीं होगा कि मैं यहाँ पे ज़्यादा देर खड़ी रहूँ। वो क्या करती है, फटाफट आगे बढ़ती है, दरवाजे के पास जो गुलाब का पूरा फूल रखे हुए होते हैं ना उसको उठाती है, कस के दरवाज़ा बंद करती है। और वो देखती है ना कि भैया इस बार जो लाल गुलाब का पूरा बुके आया है ना उसके अंदर एक ब्लैक कलर का कार्ड होता है और थोड़ा सा देखने की कोशिश करती है ना तो उसमें गोल्ड कैलीग्राफी में कुछ लिखा हुआ होता है। अब भैया जो उसकी आंखें हैं ना वो एकदम से बड़ी हो जाती हैं क्योंकि पहली बार था कोई उससे बात करना चाहता था जो उसको स्टॉक कर रहा था। और कहीं ना कहीं उसका एक दिल था ना वो ये चाहता था कि वो उसको पढ़े ही ना, लेकिन उसके मन में ये लगता है ना कि अगर मैं इसको पढ़ूंगी नहीं तो मुझे बड़ा रिग्रेट फील होगा और जो मेरा दिल है ना वो गवाही देगा ही नहीं कि मुझे पढ़ना चाहिए था, पढ़ना चाहिए था, ये होगा मुझे। अब Adeline क्या करती है ना उस कार्ड को वहाँ से निकालती है और उस पर जब पढ़ती है ना तो उस पर लिखा हुआ होता है, मैं तुमसे बहुत जल्द मिलता हूँ लिटिल माउस। अब Adeline सोचती है ना कि मुझे पढ़ना ही नहीं चाहिए था, मेरा मतलब लिटिल माउस, कोई ना कोई बंदा है जो मुझे बहुत ज़्यादा मुझ पर नज़र रख रहा है और उसका दिमाग ना बिल्कुल पागल है, वो पक्का पागल ही होगा। और वो क्या करती है ना अपना फ़ोन उठाती है और सोचती है ना कि मैं पुलिस को फ़ोन कर देती हूँ, एटलीस्ट जो पुलिस वाले हैं उनको पता रहेगा कि भाई हो क्या रहा है, क्योंकि मैं इन सब चीज़ों से ना डील नहीं करना चाहती हूँ। एटलीस्ट अगर पुलिस वाले कुछ तहकीकात करें या ना करें मैं रिपोर्ट तो कर ही देती हूँ पुलिस में। अब वो सोचती है ना कि भाई ये सब कुछ मेरे लिए नया नहीं है, जो ये आदमी है जो मेरे पीछे पड़ चुका है ना मेरी परछाई की तरह, मैं इससे अपने आप को कैसे बचाऊंगी मुझे भी नहीं पता, लेकिन भाई अगर कल को मेरे मेरे साथ कुछ भी हो जाएगा ना तो एटलीस्ट जो मेरी मौत है वो एक मिस्ट्री तो नहीं रहेगी।
अब अगले सीन में क्या होता है ना, जो एडलिन है उसके दरवाजे पे ना कोई दरवाज़ा खटखटा रहा होता है, मेन दरवाज़ा। अब एडलिन सोचती है ना कि भैया दरवाजे पे कौन हो सकता है, और जब भी एडलिन ऐसी आवाज़ें सुनती थी ना उसका हमेशा दिल बैठ सा जाता था। और वो सोचती है ना कि भैया ये तो कोई भी अच्छी बात नहीं है, मुझे ना कुछ हेल्दी चीरियोस खाने चाहिए ताकि जो मेरा दिल है ना वो मजबूत हो सके, वरना मुझे तो हार्ट अटैक ही आ जाएगा। वो क्या करती है ना, मेन दरवाजे के पास जाती है, दरवाजे के पास जो खिड़की लगी होती है ना हल्का सा झांक के देखती है बाहर, उसको ना थोड़ी सी मन में शांति लगती है। और उसको ये लगता है ना कि मैं तो उम्मीद कर रही थी कि भाई कोई पागल सा आदमी होगा और गन लेके खड़ा होगा मेरे सामने, और जैसे ही मैं दरवाज़ा खोलूंगी ना मुझे मार देगा वो। लेकिन जब वो बाहर देखती है ना वो समझ गई थी कि भैया नहीं, कोई आदमी नहीं खड़ा, और वो डिसअपॉइंट हो जाती है। अब एडलिन ना बहुत ही भारी मन से दरवाजे को खोलती है और जब वो सामने देखती है ना तो उसकी माँ खड़ी होती है, serina Reilly. और जो उसके ब्लॉन्ड कलर के हेयर होते हैं ना वो अच्छे से बंधे हुए होते हैं, पिंक कलर की लिपस्टिक लगा रखी होती है अपने पतले पतले होंठों पे, और जो उनकी आंखें होती है ना वो आइस ब्लू कलर की आंखें होती हैं। और जो उसकी माँ थी ना वो एकदम बिल्कुल बढ़िया करके रहती थी, सच के सवर के एकदम परफेक्टली कपड़े पहनना, सब कुछ बढ़िया करके। जबकि जो एडलिन थी ना उसके अंदर बिल्कुल भी ऐसी हैबिट ही नहीं थी, अपने आप को कैसे रखना है ना ये एडलिन को आता ही नहीं था। अब जो एडलिन होती है ना वो अपनी मम्मी से बड़े सूखे मन से पूछती है कि आज कैसे भाई मम्मी यहाँ पे पधार गई। अब जो उसकी माँ होती है ना कहती है यहाँ पे ना बहुत ठंड हो रही है तो मुझे अंदर नहीं बुलाओगी। और जो उसकी मम्मी होती है ना वो अंदर आने के लिए बिल्कुल बेचैन हो रही होती है। अब जो एडलिन होती है ना थोड़ा बड़ा एकदम ना ऐसा होता है ना भारी मन से थोड़ा सा साइड हो जाती है, उसकी मम्मी घर के अंदर आ जाती है और जैसे उसके सामने से गुजरती है ना जो शनैल का परफ्यूम होता है उसको उसकी खुशबू आती है एडलिन को। और एडलिन को ना ये खुशबू बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, थोड़ा मुंह बना लेती है वो। और जो उसकी मम्मी होती है ना जब वो मैनर के अंदर जा रही होती है और पूरे घर को देखती है, और उसकी मम्मी ना इसी घर में पैदा हुई थी, और जब वो घर को देखती है ना कि भैया आज भी सब कुछ एकदम ब्लैक है, एकदम डार्कनेस ही है, तो उनका ना मन कहीं ना कहीं घबराने लगता है। अब जो एडलिन है वो अपनी मम्मी को बोलती है आपके ना रिंकल्स हो जाएंगे अगर आप घर को इस तरीके से देखोगी तो, और ये कहते ही जो मेन दरवाज़ा होता है ना वो बंद कर देती है। अब उसकी मम्मी ना चल के काउच की तरफ जा रही होती है और टक टक की आवाज़ पूरे घर में आ रही होती है। अब जो आग थी ना वो जल रही थी और जो लाइट थी ना वो थोड़ी डिम थी, काफ़ी एटमॉस्फेयर अच्छा था। और जो बाहर का मौसम था ना वो ऐसा था कि भाई कभी भी बरसात शुरू हो जाएगी। अब एडलिन मन में सोचती है ना कि भैया बरसात शुरू होने से पहले ना मेरी माँ यहाँ से चले जाए, मैं चाहती हूँ कि मैं इस रात को ना अच्छे से इंजॉय करूँ, आराम से अपने बिस्तर में लेटूँ, किताब पढ़ूँ, कॉफ़ी पीऊँ और आराम से जो ये आवाज़ आएगी मुझे बादल गरजने की मैं ये सुनूँ। अब जो उसकी मॉम होती है ना वो काउच पे बैठ जाती है बिल्कुल कोने पे। अब एडलिन मन में सोचती है ना अगर मैं थोड़ा सा इनको उकसा दूंगी ना तो ये काउच से भी गिर जाएंगी। और उसकी माँ बोलती है बड़ी खुशी हुई तुमसे मिलकर एडलिन। और जिस तरीके से उन्होंने बात कही होती है ना भाई ऐसा बोला होता है कि एक जो होता है ना बड़े हैं हम तुमसे और एक एहसान है तुम पे, वैसे ये बात कही होती है। अब जो एडलिन है ना वो सोचती है जो मेरा पूरा चाइल्डहुड है ना वो इसी सब चीज़ों में चला गया, हमेशा डिसअपॉइंटमेंट रही, कभी एक्सपेक्टेशंस को मीट ही नहीं हुई मेरी, और मैंने ना कभी भी अपनी माँ को डिसअपॉइंट नहीं करा डिसअपॉइंट करने में। अब एडलिन पूछती है ना आप यहाँ पे क्यों आई हो। अब उसकी माँ बोलती है ना कि मैं अपनी बेटी से मिलने भी नहीं आ सकती।
अब जो उसकी माँ और एडलिन थे ना, वो एक दूसरे के काफ़ी क्लोज नहीं थे और उन दोनों की रिलेशनशिप ना बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी। और शायद उसका रीज़न ये था कि भाई जो एडलिन थी वो अपनी दादी के बहुत क्लोज थी और उसकी माँ को ये चीज़ बिल्कुल भी पसंद नहीं थी। जो एडलिन थी ना, वो अपनी दादी से ज़्यादा प्यार करती थी रादर देन उसकी माँ से। और बहुत बार ना एडलिन की जो माँ थी वो बोलती थी कि भाई तुम इस घर में क्यों रह रही हो, क्यों अपनी दादी के साथ टाइम बिता रही हो, जबकि ये चीज़ ना एडलिन को बिल्कुल पसंद नहीं थी कि मेरी माँ इस चीज़ को लेके कंप्लेन करे। अब उसकी माँ ना हमेशा कंप्लेन ही करती रहती कि भाई तुम इस घर में रह रही हो, खाना पीना खा रही हो, ये सब कुछ बेकार की चीज़ें, और जो तुम्हारी दादी है ना वो तुम्हें बस ये कुकीज़ ही बना के खिलाती रहेंगी। और हमेशा वो बोलती थी ना, अगर ज़्यादा कुकीज़ खाओगी ना अपनी दादी के हाथ की तो तुम्हारी गांड मोटी हो जाएगी। लेकिन एडलिन मन में सोचती है ना, उनको ये नहीं पता कि वो मैं तो वही चाहती हूँ। और उस वक्त से लेके ना आज तक जो उसकी माँ थी ना, उसने कभी समझने की कोशिश ही नहीं करी एडलिन को, और उसको सब खुद समझ में नहीं आता कि वो दादी से इतनी नफरत क्यों करती थी। अब जो एडलिन है ना वो बोलती है, आप यहाँ पे इसलिए आए हो कि आप मुझे कन्विंस कर सको कि मैं अपना टाइम यहाँ पे वेस्ट ना करूँ, अपनी ज़िंदगी यहाँ पे ख़राब ना करूँ इस घर में रह के। अब वो क्या करती है, जो कुर्सी होती है ना दीवार से टिकाती है कस के, उस पर बैठ जाती है, अपने पैर स्टूल पे रख देती है। और ये वही कुर्सी होती है ना जिस पे उसकी परदादी बैठी होती है और बाहर बैठ के देखा करती थी। और जब वो उस कुर्सी पे बैठती है ना तो उसको पुरानी रात वाले ख्याल आने लगते हैं कि कैसे वो बैठ के पुलिस वालों को जवाब देती थी जब वो पुलिस वाले से सवाल जवाब कर रहे थे, रिपोर्ट बना रहे थे। क्योंकि जब पिछली रात को पुलिस वाले आए थे ना, जो एडलिन थी उसको पूरा गुलाब का बुके मिला था। एडलिन एक बात तो समझ गई थी कि भैया ये बस टाइम बर्बाद हो रहा है और कुछ भी नहीं, जो पुलिस है ना वो कुछ भी पता नहीं लगा पाएगी, लेकिन एटलीस्ट अगर कल को मैं मर जाऊँ और कहीं गड्ढे में कूड़े में पड़ी मिलूँ ना तो ये एटलीस्ट तहकीकात तो करेंगे, और ये चीज़ होगी कि मैंने एटलीस्ट चीज़ें रिपोर्ट करी थी ऑलरेडी। एडलिन की माँ बोलती है ना, आज यहाँ पे नए घर की ओपनिंग हुई थी और मैं सोची थी कि मैं आऊँ तो मैं सोचा तुमसे मिलते चलूँ लगे हाथ। अब एडलिन मन में सोचती है ना, एक्चुअली रीज़न तो ये था, जो मेरी माँ है ना वो कभी भी एक घंटा गाड़ी चला के मुझसे कभी मिलने नहीं आएगी। वो यहाँ पे अपनी टी पार्टी के लिए आई थी और वो शहर में थी तो उन्होंने सोचा चलो इसको ना थोड़ा सा झाड़ के चली जाऊँ। अब एडलिन की माँ उसको बोलती है ना, तुम्हें पता है जो ये Parsons manor है ये खड़ा रहना यहाँ पे क्यों डिजर्व नहीं करता एडलिन। और ऐसा नहीं है ये चीज़ पहली बार इन दोनों के बीच में डिस्कस हुई थी। और कहीं ना कहीं एडलिन की माँ उसको ये बात ऐसे बोल रही थी ना कि जैसे कि भैया कोई वो छोटी बच्ची और उसको समझा रही हो। अब जो एडलिन है ना वो भी एकदम गौर से सुनने लगती है, कहती है क्यों? उसकी माँ बोलती है ना क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे लोग मरे हैं इस घर में। अब एडलिन बोलती है ना, क्या तुम्हारा मतलब ये है कि जो पांच कंस्ट्रक्शन के वर्कर्स थे जो आग लग गई थी उसकी वजह से? क्योंकि ये चीज़ ना एडलिन को उसकी दादी ने भी बताई थी कि जब वो छोटी थी तो Parsons manor में काम चल रहा था और पांच लोग यहाँ पे जल के मर गए थे और उनकी जो उनकी जो हड्डियाँ थी ना वो सारा मांस ज़मीन में लग गया था, फिर उसको सब सही करके निकाला और सब कुछ फिर दोबारा से काम शुरू हुआ और उनकी आत्माएं ना आज भी इस घर में है और ये चीज़ एडलिन को पता है।
अब उसकी माँ बोलती है ना हाँ लेकिन सिर्फ वही नहीं थे। अब जो एडलिन होती है ना भैया, वो देख रही होती है अपनी माँ को, और एडलिन के मन में यह आता है कि वही नहीं थे, कुछ और भी यहाँ पे हुआ है। अब उसकी माँ ना उसको थोड़ा सा वैसे देख रही होती है कि तुम्हें कुछ नहीं पता इस घर के बारे में, और एडलिन मन में सोचती है ना, मैं सोचती हूँ कि अपनी माँ को ना मैं यहाँ से निकाल देती हूँ, क्योंकि वो मुझे कुछ अब ऐसी चीज़ बताने वाली है ना जिससे मेरी ज़िंदगी बदल जाएगी, और मैं वो सुनना चाहती भी हूँ नहीं चाहती हूँ मुझे खुद भी नहीं पता। अब जो एडलिन है ना वो बोलती है फिर कौन मरा था यहाँ पे। अब भैया उस वो ना अपनी माँ को देख रही होती है, और खिड़की के बाहर जब वो देखती है ना, जो उसकी माँ की गाड़ी होती है ब्लैक कलर की लेक्सस, वो बाहर खड़ी हुई होती है, और वो इतने एरोगेंट वे में खड़ी हुई होती है ना कि जैसे कि वो इस घर को मॉक कर रही हो कि भाई जो मैं गाड़ी हूँ ना, मैं इस घर से भी ज़्यादा सुंदर लग रही हूँ। और जो एडलिन की माँ थी ना, वो एक रियल इस्टेट एजेंट थी। जब एडलिन पैदा हुई थी ना, उसके बाद उसकी माँ ने ये डिसाइड करा था कि मैं जॉब वगैरह छोड़ दूंगी, मैं घर में रहूँगी, इसकी देखभाल करूँगी एडलिन की। लेकिन जिस तरीके की रिलेशनशिप एडलिन और उसकी माँ के बीच में थी ना, उसकी माँ समझ गई कि भैया इसके साथ रह के कोई फ़ायदा नहीं है। उसके बाद उन्होंने ना रियल इस्टेट में काम करना शुरू कर दिया और वो सबसे ज़्यादा टॉप सेलर थी पूरे वॉशिंगटन में। और सच्ची कहूँ तो मैं ना बहुत प्राउड हूँ अपनी माँ को लेके, और मैं उम्मीद करती हूँ जो मेरी माँ है ना वो भी शायद मेरे लिए बात कह सकती। और उसकी माँ बोलती है ना, जो तुम्हारी ग्रेट ग्रैंड मदर थी, परदादी Gigi, वो अब जैसे ही ये बोलती है ना उसको तो कुछ समझ ही नहीं आता। वो सोचती है हो क्या रहा है। उसकी माँ बोलती है ना, सिर्फ वही इस घर में नहीं मरी थी एडी, उनका मर्डर हुआ था यहाँ पे। अब भैया जैसी ये बात सुनती है ना एडलिन, उसका तो एकदम मुंह का खुला का खुला ही रह जाता है। अब जो एडलिन है ना वो सीधे खड़ी हो जाती है, और जैसी वो खड़ी होती है ना, जो कुर्सी होती है पीछे दीवार में जाके लगती है। अब एडलिन बोलती है ना, नहीं ऐसा कुछ नहीं हुआ था। और उसको ऐसा लगा होता है ना जो मेरी मम्मी है वो मुझसे कहीं झूठ तो नहीं बोल रही है, लेकिन मेरी मम्मी झूठ नहीं बोलेंगी इस बारे में लेके, क्योंकि जो दादी थी ना उसकी, वो कई बार Gigi के बारे में बात करती थी, और वो ना उसकी दादी अपनी मम्मी से बहुत ज़्यादा प्यार करती थी Gigi से, और उन्होंने कभी ये नहीं बताया कि Gigi का मर्डर हुआ था। एक बार उसने पूछने की कोशिश करी थी एडलिन ने अपनी दादी से कि क्या हुआ था Gigi को, लेकिन भैया जो दादी थी ना वो रोने लगती है, और एडलिन ने ना ये डिसाइड कर लिया था कि वो उसके बारे में अब बात ही नहीं करेगी। और उस वक्त ना शायद एडलिन बहुत ज़्यादा छोटी थी, उसने इन चीज़ों पे कभी ध्यान ही नहीं दिया, और कभी ना एडलिन के मन में भी ये बात नहीं आई कि भैया जो Gigi है उनकी इस तरीके से मृत्यु हुई होगी। अब एडलिन की माँ बोलती है ना, यही रीज़न था जो तुम्हारी दादी थी ना, उनका एक अजीब ही पागलपन था इस घर को लेके, और जब वो यंग थी ना तब ये सब कुछ हुआ था। जो उनके पापा थे जॉन, वो इस घर में बिल्कुल भी नहीं रहना चाहते थे, लेकिन जो तुम्हारी दादी थी उन्होंने बहुत ज़्यादा नखरे करे, बहुत ज़्यादा गुस्सा उस्सा दिखाया और अपने पापा को भी मजबूर करा कि वो इस घर में रहे, क्योंकि भाई जो तुम्हारे दादाजी थे ना वो इस घर में नहीं रहना चाहते थे, उनकी बीवी का यहाँ पे मर्डर हुआ था इस घर में। अब एडलिन की माँ बोलती है कि ये सब ना तुम्हारे परदादा जी के हैं, मेरे नहीं। एटलीस्ट जो गुस्से वाली बात है वो सब तो उन्हीं ने मुझे बताया। और जब तुम्हारे परदादा जी को लगा ना कि भैया जो उनकी बेटी है तुम्हारी दादी, वो इतनी बड़ी हो गई है, तो उन्होंने ना इस घर से वो निकल गए। और जो तुम्हारी दादी थी ना उन्होंने अपना सारा जीवन इस घर में काट दिया, जैसे कि तुम्हें सब कुछ पता ही है।
अब जो Adeline होती है ना वो खिड़की के बाहर देखती है। जब वो देखती है ना तो बाहर बहुत तेज़ी से तूफान आ रहा होता है और कुछ ही टाइम लगेगा जो बरसात है ना वो बहुत तेज़ी से आने लगेगी। और Adeline को मन में ये लगता है ना बादलों में से इतनी तेज़ आवाज़ आएगी ना, जो इस घर का बेसमेंट है ना वो भी हिलेगा, इसकी फाउंडेशन हिल जाएगी और ये ना उसके बिल्कुल जो उसका मूड है उसको परफेक्टली मैच करेगा। अब Adeline की माँ बोलती है ना क्या तुम कुछ कहना चाहोगी? अब जो Adeline होती है ना अपना सर हिला के मना कर देती है, क्योंकि भैया ये ख्याल जितने भी अब जितने बातें सुनी होती है ना ये उसका दिमाग प्रोसेस ही नहीं कर पा रहा होता, उसके पास कुछ शब्द ही नहीं होते हैं कि वो क्या बोले, क्योंकि जिस तरीके की फीलिंग आ रही थी ना वो बहुत ही ज़्यादा ख़राब थी। अब Adeline सोचती है ना कि मुझे नहीं पता एक जो daya भावना होती है वो है या नहीं है, लेकिन जो मेरी माँ है ना वो झूठी तो नहीं है, वो इस चीज़ को लेके तो कभी झूठ नहीं बोलेगी। अब जो Adeline की माँ है ना वो बोलती है कि जो तुम्हारे दादाजी थे ना मेरे पापा, वो कभी भी कंफर्टेबल नहीं थे कि मैं इस घर में पली बढ़ूँ, लेकिन जो तुम्हारी दादी थी ना वो कहती थी कि नहीं नहीं नहीं, क्योंकि वो ना Gigi को बहुत ज़्यादा प्यार करती थी और वो नहीं चाहती थी कि वो इस घर से बाहर जाए, क्योंकि ये घर शापित है और मैं ये चीज़ नहीं चाहती कि तुम भी इसी घर में रहो और तुम भी इस घर के साथ ना अटैच हो जाओ। मैं जानती हूँ कि तुम अपनी दादी से बहुत प्यार करती थी। अब जो Adeline होती है ना वो अपने लोअर लिप को थोड़ा सा काटती है, उसको समझ नहीं आता कि हो क्या रहा है और पूरे एटमॉस्फेयर ना उसको बड़ा अजीब सा फील होने लगता है। उसको ये लगता है कि भैया जो Gigi है उनको मारा किसने था, जो उनको स्टॉकर था वो, या फिर जिनको वो विजिटर कहती थी जो किताब में वो पढ़ रही थी। और ऐसी बहुत सी चीज़ें थी इस घर में जो उसको अभी पता लगना बाकी था। अब Adeline सोचती है हो सकता है ये उसी ने मारा हो जिसके साथ जो एक अननोन आदमी था जो खिड़की से आता था और उनके साथ बातें करता था, और उसकी परदादी भी ना उसकी तरफ अट्रैक्टेड फील हो गई थी, शायद हो सकता है उसी ने इस चीज़ का फ़ायदा उठाया हो। और उसको ना ये चीज़ों का सेंस आने लगता है। अब Adeline ना अपनी माँ से पूछती है क्या किसी को पता चला कि उसकी परदादी का Gigi का मर्डर किसने करा था? अब जो उसकी माँ ना सर हिला के मना कर देती है और कहीं ना कहीं वो भी ना एकदम टेंस होती है कि भाई ये सिचुएशन बहुत ख़राब है, ये जो मैं बात बता रही हूँ ये कैसे इसको फिगर आउट करेगी मुझे भी नहीं पता। और उसकी माँ बोलती है कि नहीं, आज तक ना वो मर्डर केस अनसॉल्व है, क्योंकि पुलिस के पास सफिशिएंट एविडेंस थे ही नहीं और उस वक्त तो ना किसी का भी मार के छुप जाना ना बहुत आसान होता था। बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा था ना कि वो तुम्हारे परदादा होंगे जॉन, जिन्होंने अपनी बीवी का मर्डर कर दिया, लेकिन मैं ये बात अच्छे से जानती हूँ कि वो अपनी बीवी को बहुत ज़्यादा प्यार करते थे। अब Adeline मन में सोचती है ना आज तक ये मर्डर अनसॉल्व है, किसी ने मेरी परदादी को इसी घर में मार दिया था और आज तक वो कभी किलर पकड़ा ही नहीं गया। अब भैया ये सुनते ही ना उसको तो अजीब सा होने लगता है और उसको खुद समझ नहीं आता कि मेरी परदादी को मारा किसने होगा। अब जो Adeline थी ना वो अपनी माँ को नहीं बताना चाहती थी जो भी इसको किताब मिली थी, क्योंकि भाई वो खुद इस चीज़ को ना पहले लेके कंफर्म होना चाहती थी, तब वो अपनी किसी को कुछ बताएगी। अब Adeline बोलती है ना उनका मर्डर हुआ कहाँ पे था? अब उसकी माँ बोलती है ना उनके बेडरूम में, और सबसे ख़राब बात तो ये है फिर वो तुम्हारी दादी का बेडरूम बन गया और मुझे ऐसा लगता है ना अब वो तुम्हारा ही बेडरूम होगा। अब Adeline सोचती है ना जो मेरी माँ है वो गलत नहीं कह रही है, जब दादी का जो बेडरूम था ना, अब वो मेरा बेडरूम बन चुका है, मैंने उसको फुली रिनोवेट करा दिया है। जो पुरानी मेरी दादी का सामान वगैरह था ना, वो मैंने थोड़ा हटा के साइड में कर दिया था, और जो मेरी परदादी का बेड था मैंने उसको हटा दिया था जिस पे वो मरी थी, लेकिन मेरा बेडरूम भी वही है। और भले ही उस कमरे में वो सामान क्यों ना हो, लेकिन भैया वो चार दीवारें तो वही है ना जहाँ पे वो मर्डर हुआ था, जहाँ पे मैं हर रात को सोती हूँ। अब जब ये सुनती है ना तो उसको थोड़ा सा डर लगता है, और भैया ये चीज़ ना उसकी माँ भी समझ जाती है, और वो मन में सोचती है ना लेकिन मैं कमरा चेंज नहीं करने वाली, अगर मैं डर गई ना तो मैं इस परिवार का हिस्सा कैसे हुई। अब जो Gigi है ना, हो सकता है उनको प्यार हो गया हो, जो आदमी उनको परेशान करता था, स्टॉक करता था, और हो सकता है उसी आदमी ने उनको मारा हो। और ऐसे ही ना अब कोई इंसान मुझे भी परेशान कर रहा है, लेकिन अच्छी बात यह है कि मैं इतनी पागल नहीं हूँ कि मैं उसके साथ प्यार में आ जाऊँगी। अब जो उसकी मम्मी होती है ना, वो खड़ी हो जाती है और इशारा करती है कि वो अब जाने वाली है, और ना एकदम वहाँ से निकलने लगती है। मेन दरवाजे की तरफ आती है, उसको ना आखिरी बार देखती है, कहती है मैं उम्मीद करती हूँ तुम सही डिसीजन लोगे और इस घर को छोड़ दोगे एडी, ये घर बहुत खतरनाक है। अब उसकी माँ ना ये कह के घर से निकल जाती है अपनी कार में, और जो एडी होती है ना वो अपनी माँ की कार को जाते हुए देख रही होती है। अब उसको ये लगता है ना कि भैया जो स्टॉकर था उसने कैसे मेरी दादी को परदादी को मारा होगा, और अब भैया एक आदमी इसके भी पीछे पड़ चुका है, और वो लेटर को याद करती है, मैं तुमसे बहुत जल्द मिलता हूँ लिटिल माउस। अब अगले सीन में ना इसकी परदादी का लेटर दिखाया जाता है, जो कि होता है 25 मई 1944 का। जो विजिटर था ना, आज उसने उससे बात करी, पहली बार उसने मुझसे बात करी जब वो आया, और मैं ना बिल्कुल आश्चर्यचकित रह गई जब उसने ऐसा करा। जो उसकी आवाज़ थी ना वो बहुत ही प्यारी थी। जब उसने मुझसे कुछ बोला, मैं तो बस यही उम्मीद कर रही थी कि वो कभी बोलने से रुके ही ना, बस वो बोलता रहे। मैंने उससे पूछा कि तुम यहाँ पे क्यों आते हो, मुझे क्यों देखते हो? उसने मुझे बताया कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ, वो चाहता है कि मैं उसकी हो जाऊँ। मैंने उससे उसका नाम पूछा और उसने मुझे अपना नाम बताया, रोनाल्डो। बहुत ही अच्छा नाम था और उसको ना परफेक्टली सूट भी करता है। वो ज़्यादा देर तक नहीं रुका। उसके बाद उसने मुझसे किस मांगी। पहले तो मैं थोड़ी झिझकी, लेकिन लास्ट में मैंने उसको किस करने दी। मैं बहुत शर्मिंदा हूँ कि मैं ये एडमिट कर रही हूँ कि जब वो मुझे किस कर रहा था ना, मैंने जॉन के बारे में सोचा भी नहीं, और मैं बस वही सब कुछ सोच रही थी कि जब उसके होंठ और मेरे होंठ मिलेंगे तो कैसा फील हो रहा था। और जो मेरी इमेजिनेशन है ना, वो जस्टिस नहीं कर पाएगी, क्योंकि जब उसने मुझे किस करा ना, मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं तो सितारों में उड़ गई हूँ, और मुझे ऐसा लग रहा है ना कि मैं नीचे नहीं आने वाली। तो इस नोट पे होती है ये वीडियो ख़त्म, एंड I hope so ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। So thank you and stay connected.